हेलो ट्रेडर्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है BEST IN MARKET के एक और नए वीडियो पे। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और याद से बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलती रहे। और आप चाहो तो हमारी पुरानी वीडियोस को भी एक बार ज़रूर से चेक कर सकते हो, जिसमें मैंने आपके साथ काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टॉक के कुछ इंपॉर्टेंट लेवल शेयर किए हुए हैं, तो एक बार आप उन वीडियोज़ को भी ज़रूर चेक कर लीजिएगा। आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं एक बहुत ही अमेजिंग स्टॉक जो कि आपको बहुत शानदार तेज़ी दिखाने वाला है। जैसे कि आप देख सकते हो, हम लोग आज बात करने वाले हैं सिप्ला लिमिटेड के बारे में। स्टॉक में आप कंटिन्यूअसली काफ़ी लंबे समय से एक रेंज फॉर्म होते हुए देख रहे हो और इस रेंज के अपर एंड पर हम लोग एक और रेंज फॉर्म होते हुए देख रहे हैं। तो इस रेंज का अगर हमें ब्रेकआउट देखने को मिलता है तो क्या इस स्टॉक में इंपॉर्टेंट लेवल होंगे जहां पर हमें इस स्टॉक में बाय करके स्विंग प्ले करने को मिलेगा। और अगर आपका व्यू लॉन्ग टर्म का या शॉर्ट टर्म का है सिप्ला के अंदर, तो इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे कि किस लेवल पर आपको इस स्टॉक में से प्रॉफिट बुकिंग करने की जरूरत है। तो दोस्तों, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। दोस्तों, इस चार्ट को डिस्कस करने से पहले मैं आपके साथ कंपनी के थोड़े से फंडामेंटल्स शेयर कर लेता हूं, क्योंकि जो लोग इस स्टॉक को फर्स्ट टाइम इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं उनके लिए फंडामेंटल्स को जानना काफ़ी ज़रूरी है। सिप्ला लिमिटेड का स्टॉक अभी के समय में आपको एक हज़ार इकतालीस रुपये पर ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है। कंपनी पर डेब्ट की बात करें, मतलब कर्जे की बात करें, तो ये कंपनी एक हज़ार छप्पन करोड़ का कर्जा लेकर के रखी है। वहीं अगर नेट प्रॉफिट आप देखते हो तो वो ढाई हज़ार करोड़ का है। तो कंपनी क्या हो गई, ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी हो गई। वहीं प्रमोटर्स की होल्डिंग आप अगर देखोगे तो 33.6% की प्रमोटर होल्डिंग है और फेस वैल्यू आपको दो रुपये का देखने को मिल रहा है। अब फेस वैल्यू आपको दो रुपये का देखने को मिल रहा है तो आने वाले समय में कंपनी के अंदर आपको स्प्लिट भी देखने को मिल सकता है। वहीं दोस्तों, अगर आप एक नज़र अर्निंग पर शेयर पर डालोगे तो वो भी आपको तीस रुपए का देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी अच्छा है। अब आप में से कई लोगों के दिमाग में ये सवाल उठ रहा होगा कि कंपनी किस सेगमेंट की कंपनी है, क्या काम करती है। तो दोस्तों, ये फार्मास्यूटिकल सेक्टर की कंपनी है जो कि हेल्थ केयर बिजनेस में काम करती है। कंपनी कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं है, लार्ज कैप कंपनी है और कंपनी के अंदर जो रिस्क कैटेगरी है वो आप क्लियरली देख सकते हो, लो रिस्क कैटेगरी है। वहीं दोस्तों, इस स्टॉक के कुछ इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट पर नजर डालें जो कि टिकर टेप के अकॉर्डिंग निकल के आते हैं। रिटर्न वर्सेस एफडी रेट्स इस स्टॉक के अंदर अच्छे देखने को मिल रहे हैं। स्टॉक के अंदर एंट्री पॉइंट टिकर टेप के अकॉर्डिंग अच्छा देखने को मिल रहा है, लेकिन चार्ट्स पर हम लोग डिस्कस करेंगे कि किस लेवल पर आपको एंट्री बनानी है जो लोग न्यू बायर्स हैं। वहीं एक और चीज़ इस स्टॉक के अंदर अच्छी देखने को मिल रही है कि ये एएसएम और जीएसएम लिस्ट में भी नहीं है। वहीं खराब बातों के बारे में एक बार डिस्कशन कर ले तो जैसे कि आप देख सकते हो डिविडेंड रिटर्न्स आपको उतने अच्छे देखने को नहीं मिल सकते। इंट्रिंसिक वैल्यू आपको अभी के समय में थोड़ी अच्छी देखने को नहीं मिल रही है, लेकिन मैं बताऊंगा कि किस लेवल पर आपको इस स्टॉक के अंदर ये जो इंट्रिंसिक वैल्यू है ये अच्छी देखने को मिलेगी और यहाँ पर हम लोग बाय करके इस स्टॉक के अंदर एंट्री बनाने के बारे में प्लान करेंगे। तो अब ये सब तो हो गया डिस्कशन कंपनी के फंडामेंटल्स के ऊपर। अब हम लोग डायरेक्टली बढ़ते हैं चार्ट्स के ऊपर। अब जैसे कि आप अगर चार्ट्स को देखोगे डिटेल में तो आप काफ़ी लंबे समय से इस चार्ट को भी कंसोलिडेशन फेज में देख रहे हो। ऑलरेडी अगर आप चार्ट पर नज़र डालोगे तो आप मई 2022 के बाद से इस स्टॉक को कंटिन्यूसली एक रेंज के अंदर मूव करते हुए देख रहे हो। स्टॉक इस रेंज को ब्रेक करता है, लेकिन फिर वापस से प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है, फिर स्टॉक वापस ऊपर जाता है, फिर प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है और कंटिन्यूसली ये रेंज आप काफ़ी लंबे समय से फॉर्म होते हुए देख रहे हो। तो अब सवाल ये उठता है कि स्टॉक के अंदर इतना कंसोलिडेशन तो हो चुका है, लेकिन अब हमें क्या इस स्टॉक के अंदर ब्रेकआउट देखने को मिलने वाला है? दोस्तों आपको याद होगा मैंने आपके साथ आईटीसी का स्टॉक शेयर किया था दो सौ नौ रुपये पे और मैंने कहा था कि वो भी काफ़ी समय से एक लंबे रेंज के अंदर मूव कर रहा है। एक बार आप चाहो तो उसे भी जा करके देख सकते हो। अब दोस्तों वापस से हम लोग आ जाते हैं सिप्ला के डेली टाइम फ्रेम के चार्ट पे। अब अगर आप डेली टाइम फ्रेम के चार्ट पर देखोगे तो यहाँ पर आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पैटर्न ऑलरेडी फॉर्म करके रखा हुआ है, जिसको आप क्लियरली देख करके समझ गए हो कि ये डबल बॉटम का पैटर्न है, मतलब एक तरह से डब्लू पैटर्न भी कह सकते हैं इसको। और यहाँ पर आपको एक चीज़ और ध्यान देनी है कि अभी के समय में अगर आप देखोगे तो इस एरिया में हम लोग कंसोलिडेट कर रहे हैं और अगर हम लोग यहाँ से कंसोलिडेशन ब्रेक करते हैं तो यहाँ से हमें एक फास्ट रैली देखने को मिलेगी और इस फास्ट रैली का असली फायदा कौन उठाएगा? जो लोग स्विंग के पर्पज से यहाँ पर एंट्री बनाएंगे। तो जो लोग स्विंग ट्रेड करना चाहते हैं वो लोग बहुत ध्यान से सुनिएगा, फिर हम लोग डिस्कस करेंगे लॉन्ग और शॉर्ट टर्म की ट्रेड कैसे लेनी है। अब दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो मैंने चार्ट को थोड़ा सा जूम कर लिया है और यहाँ पर मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि स्टॉक में हम लोग कंसोलिडेशन फेज देख रहे हैं, जहाँ पर अगर आपको ब्रेकआउट देखने को मिलता है तो स्टॉक में बहुत शानदार रैली होने वाली है। अब ये रैली किसको फ़ायदा देगी? जो लोग स्विंग प्ले करना चाहते हैं। वैसे तो ये फ़ायदा सभी को देगी क्योंकि स्टॉक में तेज़ी देखने को मिलेगी, लेकिन जो शॉर्ट टर्म के अंदर तेज़ी उठाना चाहते हैं वो लोग इस लेवल के ऊपर, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर क्लियरली एक रेंज फॉर्म हो चुकी है और इस रेंज के ऊपर जैसे ही स्टॉक निकलता है आपको यहाँ पर शानदार तेज़ी देखने को मिल जाएगी। अब ये रेंज कहाँ से कहाँ तक की है उसको भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो अब दोस्तों यहाँ पर आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपने जो बाइंग पोजीशन बना ली है वो बना ली है सपोज 1060 के ऊपर। तब यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपका टारगेट क्या होना चाहिए, क्योंकि टारगेट हमारे लिए स्विंग के पर्पज़ से काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पर आपको बहुत छोटा सा टारगेट रखना है जो कि करीब 1224 के करीब का आना चाहिए। वहीं दोस्तों आपका जो स्टॉप लॉस होना चाहिए इस स्टॉक के अंदर वो होना चाहिए एक हज़ार तीन रुपये के नीचे। एक हज़ार तीन रुपये के नीचे अगर स्टॉक स्लिप करता है तब आप इस स्टॉक में से एग्जिट प्लान कर लेना। यहाँ पर अब एक चीज़ ध्यान देना कि ये जो लेवल्स मैंने बताए हैं ये सारे के सारे लेवल्स केवल उन लोगों के लिए है जो लोग स्विंग के पर्पज से एंट्री बनाएंगे। अब हम लोग बात कर लेते हैं उन लोगों के बारे में जो लोग इस स्टॉक के अंदर शॉर्ट टर्म से लेकर के लॉन्ग टर्म के लिए बाइंग पोजीशन बनाना चाहते हैं या जिन्होंने ऑलरेडी पोजीशन बना रखी है।
अब दोस्तों देखो, स्टॉक में अभी हम लोग एक कंसोलिडेशन फेज देख रहे हैं, तो यहाँ से हो सकता है कि अगर हम लोग किसी भी वजह से इस अपर रेंज को ब्रेक करके यहाँ से ऊपर निकलना स्टार्ट करते हैं तो स्टॉक में रैली देखने को मिले। लेकिन जो लोग नए बायर्स हैं, जिन्होंने अभी तक इस स्टॉक में एंट्री नहीं बनाई है और उनका विजन जो है वो है शॉर्ट टर्म से लेकर के लॉन्ग टर्म का, तो उनको एक चीज़ ध्यान रखना है कि अगर किसी भी वजह से यहाँ से स्टॉक फॉल करता है और यहाँ पर आपको फेलियर, या तो आप स्विंग के पर्पज़ से एंट्री बनाओ इस लेवल के ब्रेक होने के ऊपर, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, स्विंग में क्या होता है, आपका रिस्क थोड़ा ज़्यादा होता है तो रिवॉर्ड भी ज़्यादा होता है। लेकिन जो लोग बिल्कुल सेफ एंट्री चाहते हैं और नए बायर्स हैं वो एक चीज़ का वेट कर सकते हैं। उनको ये स्टॉक अगर एक हज़ार तीन रुपये के एरिया के आसपास आते हुए देखने को मिलता है तब उन्हें सिर्फ वेट करना है और वॉच करना है कि क्या स्टॉक इस लेवल को ब्रेक करके नीचे जा रहा है या नहीं, क्योंकि इस लेवल को अगर स्टॉक ब्रेक करके नीचे जाता है तो इसमें हो सकता है कि हम लोग काफ़ी तेज़ गिरावट देखें और स्टॉक वापस से आपको आठ सौ तिहत्तर रुपये के लेवल को भी दिखा सकता है। इसीलिए मैंने स्विंग के पर्पज़ से आपको ये बोला है कि इस एरिया के आसपास अगर इसको ब्रेक करके नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो आप एग्जिट ले लीजिएगा, अदरवाइज आपको यहाँ से 130 पॉइंट का 130 पॉइंट का आपको नीचे की तरफ डाउनफॉल देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर मैंने आपको जो टारगेट बताया था वो 1224 का बताया था, तो वहाँ पर आपका रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो गड़बड़ हो जाएगा। इसीलिए मैंने आपको कहा है कि आपको जो एग्जिट लेना है वो केवल और केवल एक हज़ार तीन रुपये पर ले लेना है। अब दोस्तों एक चीज़ तो इंपॉर्टेंट थी, वो ये कि आपका जो एक हज़ार तीन रुपये का लेवल है इसको हम लोग ब्रेक करते हैं तो आप लोग स्टॉक के अंदर आठ सौ तिहत्तर रुपये का वैल्यू देख पाओगे। और इवन अगर आपको ये स्टॉक नौ सौ रुपये के पास भी ट्रेड करते हुए देखने को मिल जाता है तब आपको बिल्कुल अलर्ट हो जाना है, क्योंकि ये एक रेंज स्टार्ट करेगा और इस रेंज के अंदर आने पर आपको स्टॉक में एंट्री बनाने के बारे में प्लान करना है। अब ये बाइंग पोजीशन कहाँ से कहाँ तक की होगी ये भी ध्यान रखो, मैंने आपको बता दिया नौ सौ रुपये से लेकर के आठ सौ तिहत्तर रुपये के बीच में आपको इस स्टॉक के अंदर बाइंग करनी है। अब एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि अगर इस एरिया में हम बाइंग कर रहे हैं तो हमारे लिए स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए। ये स्टॉप लॉस उन लोगों के लिए भी है जिनका विजन शॉर्ट से लॉन्ग टर्म का है, क्योंकि इस लेवल के नीचे स्टॉक के अंदर वीकनेस देखने को मिलेगी। तो आप चाहो तो दोस्तों एट हंड्रेड फोर्टी एट रुपीज़ का एक स्टॉप लॉस डाल करके चल सकते हो, क्योंकि इसके नीचे अगर स्टॉक स्लिप कर जाता है या डेली टर्म पे क्लोजिंग दे देता है तब हमें इसमें एक मेजर फॉल देखने को मिल सकता है। अब आप में से कई लोगों का सवाल ये होगा कि हमें मेजर फॉल इस लेवल के नीचे क्यों देखने को मिल सकता है, तो आप चार्ट्स पर क्लियरली देख सकते हो कि यहाँ पर आपको लास्ट सपोर्ट देखने को मिल रहा है और इस लास्ट सपोर्ट के बाद अगर हम फॉल करते हैं तो हम लोग करीब करीब इस लेवल के आसपास भी ट्रेड करते हुए आ सकते हैं, जो कि करीब करीब सेवन हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ से लेकर के सेवन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ तक का भी हमें देखने को मिल सकता है। तो इतना ज़्यादा रिस्क लेने की आपको ज़रूरत नहीं है। मेरे हिसाब से जो आपकी सेफ एंट्री होने वाली है और जो बेस्ट बाइंग लेवल होने वाला है वो नौ सौ से लेकर के आठ सौ तिहत्तर रुपये का हो सकता है। ये ध्यान रखिएगा कि अगर स्टॉक यहाँ से फॉल करता है तो ये आपके लिए एक बेस्ट बाइंग एरिया होगा।
और अगर नहीं फॉल करता है तो इस लेवल के ऊपर जो मैंने आपको यहाँ पर बताया है, इस लेवल के ऊपर आप एंट्री बना सकते हो और शॉर्ट टर्म से लॉन्ग टर्म का व्यू बना सकते हो। अब एक चीज़ और ध्यान रखना है हमें कि शॉर्ट टर्म के हमारे टारगेट्स क्या होंगे। तो दोस्तों इस स्टॉक के अंदर जो हमारा फर्स्ट टारगेट निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है पंद्रह सौ रुपये का और सेकंड टारगेट शॉर्ट टर्म के बेसिस पे पंद्रह सौ अस्सी रुपये का। अब एक चीज़ आपको फिर से बता दूं कि जो हमारा शॉर्ट टर्म का विजन होता है वो एक ईयर का होता है। वहीं दोस्तों इस स्टॉक के अंदर अगर मैं लॉन्ग टर्म की बात करूँ तो यहाँ पर मैं फिर से मेंशन कर देता हूँ कि लॉन्ग टर्म का विजन जो हमारा होता है वो almost five year to ten year का होता है और फाइव ईयर के अंदर हम लोग इस स्टॉक को ऑलमोस्ट तीन हज़ार से साढ़े तीन हज़ार रुपये के लेवल पर भी देख पाएंगे। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि फार्मास्यूटिकल कंपनीज की जो ग्रोथ होती है वो बहुत ज़्यादा तेज नहीं होती है और इसी वजह से आपको स्लो एंड प्रोग्रेसिव ग्रोथ इस स्टॉक के अंदर भी देखने को मिल सकती है। तो अब अगर आपके पास भी सिप्ला लिमिटेड का स्टॉक है या आपने भी इस स्टॉक को बाई करके रखा हुआ है तो आप मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि आपने इस स्टॉक को किस प्राइस पर बाई करके रखा हुआ है। और अगर आपको इस स्टॉक से रिलेटेड कोई डाउट है तो भी वो आप मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलूंगा एक और ऐसी वीडियो लेकर के, तब तक के लिए धन्यवाद।